जय हिंद दोस्तों। तो कैसे हैं आप लोग? तो आज हम बात करने वाले हैं IPL के मैच नंबर 57 के बारे में, जो कि दोस्तों मुंबई वर्सेस गुजरात के बीच में खेला जाएगा आज शाम साढ़े सात बजे। तो मैं इसी मैच की फुल डिटेल एनालिसिस आपको इस कंप्लीट वीडियो में देने वाला हूं, जिसके मदद से आप 100% विनिंग कर पाएंगे फैंटेसी ऐपों में, वो चाहे हेड टू हेड हो, एसएल हो या फिर जीएल हो। तो तीनों ही फॉर्मेट में आपको जीत मिलेगी। मैं पांच रेफरेंस टीम भी इस वीडियो में दूंगा, जिसकी मदद से आप 100% winning team बना ही पाएंगे। और जो मैं रेफरेंस टीम दूंगा उसको भी हूबहू आप लगा सकते हैं, वो भी बहुत ही काम की टीम रहेगी। तो इस वीडियो में जो मैं एनालिसिस दूंगा उसमें आपको पिच रिपोर्ट मिल जाएगा, कौन सा टीम इस मैच को जीतेंगे टीम कंपेरिजन के साथ में बताऊंगा, और कौन से प्लेयर इस मैच में चलेंगे, कौन से विकेट लेंगे और कौन रन बनाएंगे, वो सारा कुछ डिटेल में बात करेंगे। तो वीडियो बहुत ही थोड़ी सी लंबी तो ज़रूर होगी, लेकिन आपके लिए बहुत ही नॉलेजेबल होगी और आप इजीली इस मैच में जीत जाएंगे। तो जीतना चाहते तो पूरे वीडियो को ज़रूर देखना होगा। तो चलते हैं वन बाय वन आपको सारी बातें बताते हैं। उससे पहले अगर हमारे चैनल में आप पहली बार आए होंगे और रेगुलर फैंटेसी ऐपों में जीतना चाहते हैं तो हमारे चैनल को SUBSCRIBE कर लेंगे, क्योंकि जो हमारा टीम होता है वो रेगुलर आपको ईजिली विन करवाता है, क्योंकि जो हमारी प्रोडिक्शन होती है वो 100% सटीक प्रोडिक्शन होती है। तो चलते हैं, आप पहले यहाँ पे पिच रिपोर्ट बताते हैं कि पिच कैसा बिहेव करेगा। तो दोस्तों ये जो पिच है वो वानखेड़े स्टेडियम में खेला जाएगा। जो पिछला मुकाबला वानखेड़े स्टेडियम में हुआ था, जो कि मुंबई की टीम ने जीत गई थी, पिछला ही मुकाबला हुआ था और मुंबई की टीम ने उस मुकाबले को जीता था, आरसीबी के साथ में था। तो यहाँ पे देख पा रहे होंगे वानखेड़े का जो पिच है वो बैटिंग फ्रेंडली रह रहा है। हालांकि विकेट्स भी गिरे थे, छः से सात विकेट गिरे थे पर टीमों की, तो विकेट भी गिरेंगे, लेकिन जो एवरेज स्कोर है वो 193 का है। इससे ज़्यादा स्कोर भी बन सकता है, लेकिन इतना स्कोर तो बनेगा ही बनेगा। 170 या 180 के आसपास का स्कोर भी बन सकता है, लेकिन मुझे लगता है 180 तक का स्कोर ही बनेगा। साथ में विकेट्स भी गिरेंगे, रन्स भी बनेंगे, तो आपको बेहतरीन कॉम्बिनेशन वाली टीम बनानी होगी, जो मैं अभी दिखाऊंगा कि कैसी टीम रखनी है। हालांकि बैटिंग फ्रेंडली पिच है तो थोड़ा बैट्समैन पर ज़्यादा फोकस करेंगे तो आपको ज़्यादा फ़ायदा होगा, लेकिन मुझे लगता है कि विकेट्स भी गिरेंगे तो आपको बॉलर्स पर भी फोकस करना होगा। तो ऑल ओवर बैलेंस टीम आपको बनानी पड़ेगी। स्कैटर्ड क्लाउड होगा, 30 के आसपास डिग्री के टेम्परेचर आपको देखने को मिलेगा। साथ में जो यहाँ पे पिच है वो 50% स्पिनर्स को सपोर्ट करता है और 50% पेसर्स को सपोर्ट करता है। तो अपने टीम में आपको स्पिनर्स और पेसर्स दोनों ही अपने टीम में रखने होंगे, तभी आप इस मैच को जीत जाएंगे। हालांकि दोनों ही टीमों के मिलाकर ज़्यादा स्पिनर्स है नहीं, तो आप एक दो जो स्पिनर्स है उनको अपनी टीम में शामिल कर लेंगे तो आपको फ़ायदा हो सकता है। टीम कंपेरिजन की बात करें तो रिसेंट के कुछ मैचों में क्या हाल रहा है इनका बात कर लेते हैं। तो रिसेंट के पाँच मुकाबले में की बात करें गुजरात की, तो पाँच मुकाबले में चार मुकाबले खेल जीती है और एक मुकाबला ही मात्र हारी है। वहीं मुंबई की बात करें तो रिसेंट के पाँच मुकाबले में तीन मुकाबले जीती है और दो मुकाबले लॉस किया है। इस मैच में जीतने की संभावना गुजरात की ज़्यादा है, 52% है और यहाँ मुंबई की जीतने के चांसेस 48% है। अगर आप मेरे प्रेडिक्शन को फॉलो करेंगे तो मुंबई की टीम इस मैच को जीतेगी, प्रेडिक्शन मुंबई के तरफ से रहेगी, तो आप मुंबई की तरफ से अपना दाव खेल सकते हैं। तो ये दो चीज़ें मैंने बता दी कि कौन जीतेगा मैच और कौन से पिच कैसी परफॉर्मेंस करेगी। अब चलते हैं कौन से प्लेयर इस मैच में चलेंगे उसके बारे में बात कर लेते हैं कि कौन से प्लेयर इस मैच में आपको रन बना कर देंगे और कौन मैच में यहाँ पे विकेट निकाल कर देंगे उसके बारे में बात कर लेते हैं। तो दोस्तों रिसेंट के कुछ मैचों की यहाँ पे मैं पॉइंट टेबल बता देता हूँ। ये जो आप पॉइंट्स देख रहे होंगे ये Dream11 पॉइंट है रिसेंट के पाँच मुकाबले का। तो यहाँ से आप जिनका Dream11 पॉइंट कम रहेगा मतलब उस मैच में वो नहीं चले हैं। तो हार्दिक पांड्या की बात करें रिसेंट के पाँचों मैचों में 30 से ज़्यादा ऊपर का पॉइंट देते हैं और इस मैच में भी उतना पॉइंट तो देकर ही जाएंगे। तो आपके लिए वाइस कप्तान के ऑप्शन हेड टू हेड में होते हैं और इनको आप मिनी जेल में ही कप्तान और वाइस कप्तान ट्राई करिएगा। हालांकि तीनों ही फॉर्मेट में आपको अपने टीम में रख लेना है, जहाँ की प्लेयर इस मैच में भी रहेंगे। शुभमन गिल की बात करें रेगुलर चलते हैं, लेकिन इस मैच में मुझे लगता है थोड़ा फ्लॉप होने वाले हैं, तो इनको आप ट्राई कर सकते हैं तीनों ही फॉर्मेट में, लेकिन मुझे लगता है फ्लॉप हो जाएंगे। तो आप हेड टू हेड की टीमों में ही सिर्फ इनको कप्तान बनाने की कोशिश करिएगा, क्योंकि अगर फ्लॉप भी होते हैं तो आपको कोई दिक्कत नहीं होगा कि आपके आपके अपोनेंट जो भी हैं वो भी आपको इन्हीं को हेड टू हेड में कप्तान बनाने वाले हैं। तो इनसे आप बचें, इनको आप रिप्लेस कर दें किन्हीं और प्लेयरों के साथ में। सूर्य कुमार यादव की भी चलने की संभावना इस मैच में थोड़ी कम है, थोड़ी क्या बहुत ही कम है, तीस या बीस रन ही बना पाएंगे इस मैच में, तो इनको भी आप अवॉइड कर सकते हैं। अगर वाइस कप्तान और कप्तान बनाना चाहते हैं तो मिनी जीएल के लीगों में ही बनाइएगा। कैरेमन ग्रीन इस मैच में चलेंगे, दो विकेट निकाल कर देंगे और कुछ रन्स बना कर देंगे, तो आपको इनको कप्तान बनाना है। ईशान किशन भी तीस या चालीस रन बना सकते हैं इस मैच में, तो उनको भी ट्राई आप कर सकते हैं अपनी टीम में, जो आपको फ़ायदा दे सकती है। अब बात कर लेते हैं दोस्तों यहाँ पर राशिद खान की। तो राशिद खान इस मैच में विकेट नहीं लेंगे, एक विकेट ले सकते हैं या फिर नहीं भी इनको विकेट मिलेगा, तो इनको अवॉइड करें आप। मोहम्मद शमी की बात करें तो इनको अपनी टीम में आपको रखना है, कप्तान भी बना सकते हैं इस मैच में, दो विकेट निकाल कर जरूर देंगे। रिद्धिमान शाह की बात करें तो पिछले मैच में चले हैं, इस मैच में भी चलने की संभावना थोड़ी ज़्यादा है, लेकिन फिफ्टी फिफ्टी चांसेस रख सकते हैं, इनको रिस्की प्लेयर के तौर पर खिला सकते हैं अपनी टीम में और कप्तान भी ट्राई कर सकते हैं अपने ग्रैंड लीग के टीमों में। फ्यूज सालोस की बात करें, फ्यूज साल अच्छे स्पिनर्स है, दो दो विकेट हर मैच में ले रहे थे, लेकिन पिछला मैच में इनको विकेट नहीं मिला है और इस मैच में अगर खेलेंगे तो एक विकेट निकाल कर जरूर देंगे। बैंड्रॉप की बात करें तो बहुत ही अच्छे फॉर्म में है, इस मैच में भी आपको विकेट्स निकाल कर दो दे सकते हैं, तो इनको ज़रूर अपने टीम में ट्राई करेंगे। डेविड मिलर की बात करें तो इस मैच में आपको तीस या चालीस पॉइंट दे सकते हैं, तो रखना चाहते हो तो अपने टीम में रख लेंगे और वाइस कप्तान भी ट्राई करना चाहेंगे तो कर सकते हैं, कोई दिक्कत आपको नहीं होगी। साथ में वडेरा की बात करें, पिछले मैच में बहुत ही बढ़िया चले थे और उससे पहले के मैच में भी चले हैं, लेकिन इस मैच में फ्लॉप रहेंगे। रोहित शर्मा की बात करें तो एकदम फ्लॉप ही चल रहे हैं, लेकिन इस मैच में कुछ रन बना सकते हैं, तीस या चालीस रन, तो इनको ट्राई अपने टीम में आप कर सकते हैं, आपको फ़ायदा हो सकता है। बात करें एन अहमद, तो एन अहमद सॉरी दोस्तों, एन अहमद की बात करें तो एन अहमद इस मैच में विकेट ले सकते हैं, इनको एज ए वाइस कप्तान अपने टीम में ट्राई कर सकते हैं। मोहित शर्मा को विकेट नहीं मिलेगा इस मैच में। और बात करें विजय शंकर, तो विजय शंकर कुछ रन बना सकते हैं और डेविड भी कुछ रन बनाएंगे आपको, तो इनको भी ट्राई कर लेना है, लेकिन कप्तान और वाइस कप्तान मत बनाइएगा। साथ में जॉर्डन की बात करें तो अगर ये खेलते तो आपको एक या दो विकेट निकाल कर देंगे, तो इनको भी ट्राई अपने टीम में शामिल कर सकते हैं। तो ये पूरी की पूरी कहानी मैंने बता दी कि कौन से प्लेयर इस मैच में चलेंगे और किनको अपने टीम में आपको रखना है, किनको रखने से फ़ायदा होगा, वो सारा कुछ मैंने बता दिया है, कौन विकेट लेंगे, कौन रन बनाएंगे। अब चलते हैं आपको यहाँ पे टीम्स दिखाते हैं, जो पांच मैं रेफरेंस टीम दे रहा हूँ उससे आप अपने टीम लगा सकते हैं, आपको फ़ायदा होगा। हालांकि हूबहू सेम टीम भी लगा सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन रेफरेंस लेकर आप अगर अपना दिमाग भी लगाना चाहते हैं तो लगा सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं होने वाली है। ये मेरी पहली टीम है, देख पा रहे होंगे मैंने कप्तान देख पा रहे हैं शुभमन गिल को और वाइस कप्तान मैंने कैरेमन ग्रीन को रखा है। आप उल्टा भी कर सकते हैं, क्या कि मैंने बताया कि कैरेमन ग्रीन इस मैच में चलेंगे और शुभमन गिल भी इस मैच में फ्लॉप रहेंगे। तो यहाँ पर मैंने कप्तान और वाइस कप्तान का ऑप्शन चेंज कर सकते हैं आप अपने टीम में। हालांकि मैंने टी वर्मा को इस टीम में रखा है, टी वर्मा को आप रिप्लेस कर लेंगे किन्हीं और को रख लेंगे, क्योंकि टी वर्मा इस मैच में शायद ना खेले। अगर खेलेंगे तो ठीक है, कोई ऑप्शन बहुत अच्छा ऑप्शन है, नहीं खेलेंगे तो आप इनको हटा लेंगे। मैं फाइनल अपडेट आपको टेलीग्राम पे कर दूंगा, कोई दिक्कत होने वाली नहीं है आपको। अब चलते हैं आपको दूसरी रेफरेंस टीम दिखाते हैं जो कि थोड़ी रिस्की टीम है। यहाँ पे देख पा रहे हैं मैंने कप्तान हार्दिक पांड्या और वाइस कप्तान देख पा रहे हैं सूर्य कुमार यादव को रखा है। चेंजेस आपके ऊपर है, कर सकते हैं या फिर बिल्कुल सेम टीम से जा सकते हैं। इस टीम में मैंने थोड़े बैट्समैन कम रखे हैं, बॉलर पे ज़्यादा डिपेंडेंसी दिखाया है, लेकिन जो बैट्समैन मैंने रखे हैं वो सारे बैट्समैन देख पा रहे होंगे कि अच्छे बैट्समैन हैं और रेगुलर फॉर्म में रहते हैं, जो रन्स बनाकर देते हैं। तो ये टीम अच्छी है, इस टीम से आप ज़रूर लगाएं। अब चलते हैं आपको रिस्की कॉम्बिनेशन दिखाते हैं जो ग्रैंड लीग जिता सकती है। यहाँ पे मैंने दोनों को रखा है, दोनों ही आउट ऑफ फॉर्म है, लेकिन रिद्धिमान साहब पिछले मैच में चले और इस मैच में चलने की संभावना थोड़ी कम है, फिफ्टी फिफ्टी चांसेस मैंने बताई है आपको, लेकिन अगर चलते हैं तो आपके लिए फ़ायदेमंद हो जाएंगे। रोहित शर्मा भी बहुत ही कम लोग अपने टीम में रखेंगे, अगर ये भी चलेंगे तो आपको ईजिली विन हो सकता है ग्रैंड लीग। तो ग्रैंड लीग में ये टीम लगाएं, आपको फ़ायदा ज़रूर मिलेगा। अब चलते हैं आपको यहाँ पे चौथी टीम दिखाते हैं जो कि ये भी ग्रैंड लीग की ही टीम है। मैंने बॉलर्स को यहाँ पे कप्तान और वाइस कप्तान बनाया है। यहाँ पे देख पा रहे हैं मैंने वाइस कप्तान बैंड्रोप, कप्तान मैंने बैंड्रोप को और वाइस कप्तान मैंने यहाँ पे समी अहमद को रखा है। चेंजेस आपके ऊपर है, कर सकते हैं या फिर बिल्कुल सेम टीम से जा सकते हैं। अब आखिरी टीम की तरफ चलें, यहाँ पे देख पा रहे होंगे कि मैंने डेविड मिलर को वाइस कप्तान और कप्तान देख पा रहे होंगे मैंने एन अहमद को रखा है। चेंजेस आपके ऊपर है, कर सकते हैं या फिर बिल्कुल सेम टीम से जा सकते हैं। तो ये मेरी पांच कॉम्बिनेशन मैंने आपको बताई है, पांचों कॉम्बिनेशनों को आपको लगा लेना। अगर हूबहू लगाना चाहते हैं तो हूबहू लगा सकते हैं या फिर कुछ अपना दिमाग भी लगाकर लगाना चाहते हैं तो वो भी कर सकते हैं, लेकिन मुझे लगता है कि कोई दिमाग की ज़रूरत है इस टीम में। इस पांचों टीमों को आपको लगा लेना है, अगर कोई चेंजेस होगी तो मैं आपको अपडेट टेलीग्राम पे कर दूंगा। वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक कर देंगे और हमारे चैनल से जरूर जुड़ जाएंगे अगर रेगुलर जीतना चाहते हैं तो। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद, जय हिंद।